कि अगे चलब यहां से रूकिया सार मेरी गाड़ी से कोई मेरी गाड़ी सीच करके ले गया है छुड़ाना है किस एरिया से उठाया इसी एरिया से हमारी एरिया से गाड़ी उठाने की हम्मद किस न खी हाई भाई बात कर नॺड़काया कोई क्या कोई सीजर है वो कोई सीजर है वह क्या होता भाइब गाड़ी उठा ले जाते हैं ना उन्हें सीजर कहते हैं है यह काम तो हमारी भी फंडर करते हैं अरे चोरी करके नहीं बाइ गाड़ी को लेगल तरीके से ले जाते उन्हें सीसर कहते हैं अच्छा जिय इअ आठा facto उस रोड़ा तैक है एक की रानी लेना एक जबार भी देखना आप हुआंसे ले सकता है तूम मैंसे कौन सीसर है है यहां सीजर कोई है पता नहीं है तू है क्या नहीं मैं नहीं हूँ अ है तू सीजर है क्या थी दिसाई है झाल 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 गुरू वो बच के निकल जाएगा गुरू अगर वो बच गया तो हम नहीं बचेंगा गुरू गुरू चलो उसे छोड़ना नहीं है गुरू गुरू मेरी बात सुनो गुरू गुरू क्या कर रहा है गुरू गुरू मेरी बात सुनो गुरू क्या कर रहा है वो चला जाएगा गुरू कहां चला गया गया कुरू भुरू भुरू गया गुरू भुरू हुआ है सिर्धी तरह का रहा हुजा हाद मतलगाना हुआ सिर्धी जग बत्ड़़ज़भववदा सै गूलत्यों स्था स्था क्यों बचाने के लिए मैं भी देखता हूँ क्या हूँ यह लिटीट कि भुट हुउ इहुछ नहीं, आप में आप तॉट हुणाँ नहीं युट हुछ कि भुट वाँ हुछ कि अच्ष वहुछ orithनी युट चुट हुछ क्रेजी क्रेजी मैं हूँ क्रेजी बड़े बड़े की कर्दू शुक्ति जो ही आया सामने मेरे सर पे उसके पड़े जमेले सर पर फुटेगा सामने नगा जितना गूर है अब तूटेगा मान मेरा कहना भाग जा सभी चल भी नब आएगा पैरों पे कभी तोर के हाँ बेर रख तूंगा ले मैं तूंब बड़ा क्रेजी बंगा न ले यहां काम करने वाले सबी सीजर्स का मैं एकलाओता फैननसर हूँ कि वैंगी जी भाई आपना सीजर्स अतिश आइसीउ में हैं उसकी जगहें पर किसी अच्छे Caesar को ढूड़ो मेरी नेतर में एक है भाई नियत और ताकत दुनों में नमबर वान है उसका नाम क्या है? Caesar है, sir मैंने बुच्छा उसका नाम क्या है? उसका नाम ही Caesar है ठीक उसको बुला नमस्टे, sir नमस्कार Caesar, look में guts है outlook में confidence है good डेर सो गारियां, सीज कर पाओगे तुम उसकी कमर देखो, बेंस की तरह है ए उसके पैर देखना, कॉंटे सा की तरह है है ए चवन्नी, तू कभी नहीं सुधरने वाला है जब देखो चवन्नी गिरी करता रहता है जब देखो लार्टक काता रहता है उदर देख सब लोग बेखो, स्पोर्ट अंदर बेख, चला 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 अर्णी वाला केशोट संवर्त्मा पार्णीभ के तुमोर्ट उदरी देख रहे हो इने गुरू कार को बार बना कर अंदर ही मज़े कर रहे हैं यह लोग गाड़ी आगे ले जाने के लिए को कार से बाहर निकल है गाड़ी पर लोन है चल बाहर निकल क्यों अबे तू कोन है क्या तेरी मा बहन पुरी फैमिली थे आपाने थे लोगाड़े थे बाहराशे थे तू कर ना थे पर अधाल नहीं बार्स पिचल दू कर फान्याशन पर जा पलाद नहीं नहीं बास बचोड़ाए तू कर दो पर जा थे टेरी माँ भेन मतलब मेरी भी माँ भेन अगरूब अरे मुझे फसाकर कहां चला गया शुक्र भाई बच गया अपन तु कॉने पर मुझे क्यूं मारा है मैं हां का रैगुलर कस्टमर हूं हमेशा पी नहीं आता हूं आज कुछ नहीं खाऊंगा तुम दुग जी मिल गए यहा तूट गया है विठाना जरा हुँ से गुरू किया यार गुरू तुम भी मुझे वहीं पर छोड़कर चलिया है तुम स्पॉर्ट तु गाली में क्यों नहीं बैठा यह जादा बनो मत मुझे सब पता है जब मैंने उसका दान तोड़ा तो मुझे लगा कि तु गाली में आता ना तुम मुझे जरूर पीड़ा खिला देते हैं चल कोई बात नहीं कोली वाड़ा में जाकर वहां गाड़ी खड़िये लेकर आजा है या गुरू हमेशा तड़ी पार जगह पे भेजते हो वह काला चोकी वह धारावी माईम बहराम पाड़ा यह सब जो है ना भिंड मैडम एटियम यही है अहां ठीक है मैं भी थोड़ा जाकर आता हूं ठीक है जल्दी आना आप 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 क्या भाई आज दो दो गाड़ी डबल बॉन सेग्या शीज करते समय गाड़ी चेक नहीं की थी चेक करके लिस्ट में डाल देना दिए के भाई भाई या क्यों के अगा हो एक या अगरो एश्पट जल्दी से बीजीयस होस्पिटल पहुँंझा क्या हुआ गुरो तेरे जाने के बाद मैंने एक अबूलैंस को सीज किया उसमें एक पेशन्ट याः एम बूलैंस के साथ पैशेंट को सीज़ कर या पकवास मत कर जल्दी पाहुंच अरे रूपा सुनिये एक एमर्जेंसी केस का ट्रेट्मेंट चल रहा है और दोनेट यूर ब्लड इट्स अर्जेंट यहीं रोक दो भाई मैं अभी आया अंकल क्या हुआ उसे बिती अखिर उसको हुआ क्या है बताओ तो अपने जरा भी खयाल नहीं रखती ये लड़की मेरी बात तो कभी सुनती ही नहीं है सलाम साब यही उस चाय की दुकान का मालिक है सर नाम क्या है आपका करीम अब्दुल जाफर साब कहां रहते हो धरावी में साब बताओ उस दिन क्या हुआ था बताता हूं साब बलराम भाई मेरे यहाँ चाय पीने आये थे उनके आने के दो मिनट बाद एक ट्रेक्टर आकर ख़ड़ा हुआ साब बस इतना ही पता है साब चाय के ग्लास धोने के बाद देखा वो लोग भाग रहे थे पीछे कौन लोग भाग रहे थे यह देखने से पहले वह बहुत दूर चले गया साब ट्रैक्टर जाने से पहले मैंने उसका नंबर नोट कर लिया था और वो पड़ाए और जल्दी खुतम करेंगे ठीक ना ओके गुरू यहीं रोक लो यहीं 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 बस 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 यह गाड़ी आहा मत लगाओ पार्किंग में लगा एक काले जामन पहले अपनी जेप लगा हमें अबसे का पार्किंग कहा करनी है अब तबीयत कैसी है यह कौन है चाच कि अधर्ट ले आया और मैडम को है एड मिट कर वाए यह तैंक यू एक कैसे हुआ तर कल कॉले से निकलने के बाद इसे चक्कर रहा और यह गर गई बस एक मिनत के लिए एटियम से निकलने गए इतने में को याया और एमूलेस ले गया सर शुक्रह इनों तुमें तुमें आप लोग बात कीजे में जा कर आता हूं जरा धयान रखना पिटी अप करते क्या है सर हमारे साब ना सीजरों के भी सीजर है सीजर मतलब आर्टीव इंस्पेक्र है रहर है घृु डेवी के साथ बात करनी हो तो कर लो क्योंकि ऐसा महुका दुवारा नहीं मिलेगा क्या हुआ कुछ नहीं, देवी से बात करनी है, ये कह रहे हैं मेरे नाम देवी नहीं, दिव्या है अच्छा, वैसे नाम में क्या रखा है, इनसान को इनसान के काम आना चाहिए ये लीजे, हमारे साब का कार्ड क्या कर रहा है भे? इसमें तो सिर्फ नंबर ही लिखा है अबारे साब एक इमानदार आफिसर है क्या बोलो तुछ ना गुरू? ट्रांसफर बहुत होता है इनका, इसलिए परसनली स्कार्ड को मैंने अपने हाथों से बनाया है बस एक फोन कीजे मेडम, आपका काम हो जाएगा चुप रहना, अब हम चलते हैं, आप आराम कीजिए, थांक यू देगा, कैसे बात को घुमाया, बचा लिया तुझे चुप नहीं रह सकता, इस्क्यूज मी वाट, टेल मी तल आपने ये ब्लड डोनेट किया था ना, मेरे साथ आईए आपका ब्लड हमने एक पेशेंट को चड़ाया, अब देखियो कैसे बिहेब कर रहा है, सबी गाडिया एक दन स्वर्ख की अब सराय लग रही है, चलने वाली ट्रेंट को भी नहीं चोड़ने का, उड़ने वाला प्लेंट भी नहीं चोड़ने का, सीज मतलब सीज करने का देखता है रहे, भाई मैं हूँ, यहां पार्किंग नहीं है, और गाड़ी कहा पार्किया कुछ पता नहीं चल रहा है, अब क्या करूं भाई, तुम एक्जैक्ली हो अभी कहाँ पर, मैं एक्जैक्ली शिवाजी नगर के मज़ित के पास हूँ, शिवाजी नगर के एए, थू, चलो आगया हो, यह क्या गुरू, यह तो हमें हूल दे रहा है, लगता है खुद को डॉन समझता है, यह, आखिर यह है कौन, शकल से तो बंदर लग रहा है, बंदर के साथ-साथ पागल भी लग रहा है, गुरू, बदभू तो सब के बगल में होती है, इसके तो पूरे शरीर में आ रही है, कोन हो रहे तुम लोग, सीजर, डॉन टाच, गंदे कहीं के, सीजर, सीजर, बोले तो जेब कत्रे, मतलब चोर, अरे बाप्रे, सीजर नहीं, सीजर, दोनों तो एक ही है ना, अरे रही तो, दो बर हात मत लगा ना, गाड़ी पर लोन है, तो तो हो गाई ना, इंटरनेट पर पॉन और गाड़ी पर लोन तो होता ही है ना, जैसे पॉन देखना गहर कानूनी होता है, वैसे ही लोन पर ली हुई गाड़ी क ब्याकर की बाते मत कर मेरी बीवी एक फर्स्ट दंड लेकिन क्या है न मेरी दो दो भीवे ले यह यह बत कर नीए गाड़ी का लोन सेडल करके लेके निकल ले बस इतना ही ना तो पहले बोलना चाहिए था ना ब्याकर में बहस करना शुरू कर दिया कितना हुआ था दो लाग मेरे को लोगा दो सुरू रुपया होगा खेर छोड़ो इस बर जाने दो ना कपड़े उतर जाएंगे पहले ही देना चाहिए था ना बंदर क्या अला तो दे दिया ना चला हट काड़ी के सामने से हुआ है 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 जार है तम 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 है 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 इसलिए मैंने पाइलीज बोला था हुआ चोर सीजिै करा है और jan konuş और जाते आज़ीना इंटे जाते है सिर्फ चोर बिना बताये वार्ण ili जाते में आदे किलोमेटर में ही मिल जाएंगे बोल क्या है भाई वो आईपील के मेटिंग में सारे पैसे गवा दिया भाई गाउं में सिटल होने को सोच रहा हूं कार भी बेश सकता हूं लोन पर उठाई है कभी भी गाड़ी सिस कर सकते हैं भाई आपको दी तो आप से सेस करने कोई नहीं कर सकता सब्सक्राइब धन्या बास अ डिल हो गई अ इसकी गाड़े तो कहा है वानन फाइनन्स कमपनी एलो चक्र चक्रवर्ती बोलिए एमेज जीरो वन एमजी थ्री फाइवन कार्जो है ना अब वो मेरे पास है हाँ उस गाड़ी पर हमारा एचपी लगा हुआ है अब अगर किसी ने भी उस गाड़ी की तरफ देखने की कोशिश की हाथ लगाने की कोशिश की तुसके हाथ मैं काट जो करना है कर लो मैं तो गाड़ी सीज करके ही रहोंगा हिम्मत है तो आके सीज करके दिखा नंबर 52 सेकंड में रोड शीवाजी नगर मुंबाई 20 गाड़ी मेरे कंपाउंड में खड़ी है चलो भाई टपका देते हैं नई पता है भाई ने क्या कहा था अगर किसीने कंपाउंड में पह रखा तो उसके हाथ पर काटके गटर में फैक देना याद आया तुम्हें आई वह आदनी गाड़ी लेकर चला गया कहां से लेके गया यहीं अपने घर के कंपाउंड में से हम लोग के सामने से गाड़ी लेकर चला गया जस दिन खून हुआ था तुम बस लेकर कहां गये थे रामपूर गया था सर खून ही तुम्हारे बस में आया कैसे पता नहीं सर तुम्हारे पीछे एक ट्रेक्टर आया था वो कहां गया पता नहीं सर ओके इस खून के बारे में कुछ जानते हो मैं कुछ नहीं जानता सर आप छोड़िये सर ये आदमी ऐसे नहीं मानेगा इसे अपनी भाशा में समझाना होगा इसका एड्रेस और कॉंटाक डिटेल लेकर इसे छोड़ दो अब तुम जाओ लेकिन बुलाने पर आना होगा कौन है ये लोग भाई वो चक्र चक्रवर्ती तुम जाओ हाँ बोलिये बाई क्या का मेरे घर के कंपाउंट से जिसने भी गाड़ी उठाई है मुझे उस सीजर का पूरा का पूरा डिटेल चाहिए सोरी मैं अपने आदमी का डिटेल्स नहीं दे सकता नहीं दे सकता बोलने से हम छोड़ने वाले नहीं है सीधी तरह बतावा ना तिरी आउकाद दिखा दूगा कुछ नहीं कर पाऊगे सीधी तरह मेरा बैलेंस अमांट दे दो और अपनी गाड़ी ले कर जाओ दो लाख नहीं पूरे तीन लाख दूँगा उस सीजर को मेरे सामने लाओ और उसको मेरे हवाले कर दो करोग यह नहीं नहीं करूंगा बोला ना समझ में नहीं आता ग्या त तेरी गाड़ी उठाने वाल आदमी मैं हूँ उनसे क्या बात कर रहा है तेरे घर में घुसकर अकेले ही गाड़ी लेकर आया हूँ कोई मेरा एक बाल भी बागा नहीं कर पाया खाली गाड़ी सीज़ करने से इतनी चर्मी चड़ गई बैलेंस पेमेंट देकर अपने गाड़ी लेकर चुपचाप निकल जा अगर ज्यादा बात की न तो दर्वाज अब बंद करके बुरी तरह पीटूंगा चुपचाप रास्ता ना अपले इससे भीड़ा तो हुलिया बिगड़ जाएगा तेरा बाई इनके एरिया में है इसलि सेट की गारी की पीछे जाने के लिए बोला तो लड़की की पीछे गया बैटा सेट बहुत खतरनाक है उल्टा लटका देगा तुझे काट के वो तो मुझे भी चाहती है भाई जब यह मुझे देखती है तो आत मारती है पागल हो गया है हलो हलो इंस्पेक्टर बोल रहे ह इंस्पेक्टर कौन से थाने के मेरा मतलब पुलिस इंस्पेक्टर नहीं वो आजियो इंस्पेक्टर रहे हैं इंस्पेक्टर आप कौन बात कर रहे हैं दिव्या उस दिन मुझे हॉस्पिटल में एडमिट किया था ना आपने अहां भैं मुझे तो लगा कि आप किसी सब इ उस गाड़ी के डॉक्यमेंट्स को मेरे नाम पर ट्रांसफर करवाना है और आप तो वैसे भी एक आर्टियो इंस्पेक्टर है तो आप जहां बुलाएंगे ना मैं वहां आजाओंगी आप क्यों आएंगी मैं खुदा जाता हूं ना नो नो आप बहुत बिजी रहते हैं मैं ह आपके आर्टियो का एट्रस क्या है चार बंगला आर्टियो मैं आपका नाम भूल गई सीजर नाम है ओ यार सीजर राइट ओके मैं एक गंटे में वहां पहुंच जाओंगी किसका फोन दा गुरू दिव्या का कौन दिव्या हां ओहो तुमारी देवी दिव्या हां बात क् है जल्दी से चार बंगला के आटियो में एक आफिस का जोगार कर हलो है बॉलिये मैटम ऐल या डियल इंसपेक्टर सीजर कहां मिलेंगे इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर या सीजर इंसपेक्टर ही सीजर है मैटाम आप कन्फ्यूस कर रही है इंस्पेक्चर अरे से अरह लग हैında से इंस्पेक्जर इंस्पेक्टर से मिलना के अरे मुझे पता मैडम सुबले रीन पता नहीं कहां से चले याते हैं सरखाने के लिए iding oh excuse me है приняeral का कि अंजसे मिड़ाओ कि साखे आड Gutumence ने अचे अध्रूम्न आ जर्ट हो जो यहाँ देजी किसनी आफ़िछा लै यहाँ नहीं साख्ने कि अभनाट कि से थेलगी टंप प्रूमा टी से यहां है ईयाँ आप फरस्टाइम हमारे आफिस है कोफी तो लेंगी ना शपॉर्ट से ने शपॉर्ट बॉय ज़रा कोफी कोफी के रोख कोफी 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 लेकर आ खाई आटा वह क्या है चार फोटो इसमें मांग रहा था कि एक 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 एक्ट्रा रखना आपको आट्य एक्षलिया अट्सि मेरी पर्मिशन के बगार चेमबर में कैसे गए लगता है आप लेटर इमेल वगरा नहीं पढ़ते हैं पहले आप भो पढ़ लीजिए इसपोर्ट बॉय है ज़र आप इने समझाइए आप चलिए आपका ट्रांसफर हुए तीन दिन हो चुके हैं और हमारे बॉस को आपाइंट हुए दो दिन हो चुके हैं आपको किसी ने बुलाया क्या मा कसमा पी आटियो इंस्पेक्टर है सार अब तो सिर्फ एक डमी है सार अर दीवानो मुझे पहचानो कहां से आया मैं हूँ डमी यहां मेन्यू दो कपचिप लेकर आना रहा है सौरी कम अगें कपचिप वो कैपचीन होता है हाँ वही भाई दो लेकर राजाओ जल्दी लेकर आना हाँ यहां मैं क्या चल रहा है कुछ खास नहीं महां वहत्सपव अपाइक्टोर अपके बार्टमेंट में हाँ चोरी करने वाले होन करने वाले सब स्टाइल मेरेते हम उनके बाप है इसलिए और स्यादा रहना चाहिए ना चाहिए ना सर्य और अड़र अपयचिप अब अधरे अच्छा वैसे आप काम क्या करती है अग्रिकल्श्रल कोर्स कंप्लीट करूंगी यह सोचकर आई थी पर आने से पहले एक चीज़ मैंने डिसाइड कर ली थी वह क्या कि मुंबई में किसी से भी फ्रेंशिप नहीं करूंगी वह क्यों मुझे इस मुंबई शहर से बहुत ड अधानी है पूरी दुनिया का दिल जीतने वाला ये मुंबई शेर एक दिन आपका दिल भी जीत लेगा सूपर मान वाट डायलोग यार लेकिन मैं तुम्हारे बारे में शेहर के बारे में बात कर रहे थी मुंबई का मतलब हम और हमका मतलब मुंबई कैसे अब हम पुलिस पूरे शेहर में जगे जगे घूमते रहते हैं इसलिए मुंबई कोई अपना घर मानते हैं अच्छा लेट होड़ा है हम चले अरे रुकिये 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 पैसे दिये हैं मैंने कॉफी पीकार ही यहां से चलेंगे वाट उले सवकर पैसे दोगे ओ सड़ी सड़ी कुछा ना चलेंगे तो पीचुका हूँ मुंबई वालों पर कभी भरोसा नहीं करूंगा यह सोचा था लेकिन कहीं मेरा दिल इस मुंबई के लड़के पर तो नहीं आ गया वहां गया है तो कि अधर गरुट रोग ए यह बन्युक्त गाड़े को डून रहते हम लोग रोग तुम तुम क्या हुआ है चल गाड़ी से बाहर निकल कशला एक गाड़ी पर कॉन सा लोने चल दिखाव तुमारा सीजिंग लेटर की दर है फानेंसर कोने बताव मुझे लेकर राऊ उसको इस पॉर्ट लेटर दिखाव यह ले देख वन एन ओनली फाइनेंस तो फिर आप काई को सीच करोगे गाड़ी को मेरे इस गाड़ी पर धाइलाक रुपए का लोन है तो हमेशा बकरा क्यूं बनता है गाड़ी लेने से पहले नोसी बगर नहीं देखता क्या यह यह नोसी मतलब मतलब बताए से सब देख कर देना चाहिए स्कूल में में छे सब्जक्ट भी पढ़कर पास नहीं हो पाया तो इतनी सारी चीजे में कहां से अपने दिमाग में रखता बैटू लेने से पहले यह पूछताच नहीं कर सकता था क्या नहीं कि मैंने पूछताच गाड़ी देखी अच्छी लगी पसंद आई तो मैंने ले पूलिस को भी सो रुपया देने पर पूरा केस राफादाफा करके वह गाड़ी को छोड़ देते हैं और मैं तेरे को पांच अजर दे रहो फिर भी तुम माना कर रहा है काईस आद्मी यह पांच लाख रुपय देगा तब भी नहीं दूँगा मालेक से भीमानी नहीं करता चाब ही अंदर है ना चल साइड में आजा है चल निकाल एसपोट तुम भाइक लेकर आजा यह बंदर बार-बार हमसे ही टकर आता है तेरी गाड़ी का लोन ठीक से भरा हुआ है क्या घर जाके सोजा भाई हलो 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 हरे एक्सक्यूज मी अरे अपना लेटर तो पक यह ले खीच ले गुरू काड की बात कर रहा हूं मैं अच्छा कार्ड इस वत किसका फोन है यार अ हलो हां ब्रो टेंशन मतलो ब्रो मुंबई में जहां भी होगी मैं उस गाड़ी को डूंड कर सीज कर दूँगा ओके ब्रो बाई गुरू ब्रो बोला ना वो क्या होता है ब खजूर की ओलाद है क्या है देख यह गाड़ी वो गाड़ी और वो वाली सबकी ओनलाइन पर बिडिंग चल रही है और हां जो ज़रूरी पार्ट से सब निकाल लेना ठीक है बाई और हां वो है कहां कौन भाई सीजर वाए भाई गुरू थोड़ी बात करनी है कैसी बात एक गाड़ी सीज करनी थी क्यों भाई तू भी तो अच्छा सीजर है तू ही क्यों नहीं सीज कर लेता ओनर पहचान का है छू नहीं सकता क्यों गुरू कुछ तो जोल लग रहा है देख गुरू तुम्हें गाड़ी सीज़ करने पर दस हजार रुपिया मिलता है है ना मैं तुम्हें पचास हजार दूंगा पकल अफड़े वाला काम है यह नहीं हो सकता ए छोटे तू इसी को शेर कह रहा था क्या यह तो मुझे चूहे से भी ज्यादा डर पोक लग रहा है देख गुरू ताव दिखाने की जरुवत नहीं है अगर नहीं होता है तो हाथ जोड़ लो हम चुपचाप चले जाएंगे यहां से अगर हो सकता है तो सीना ठोक के बोल हम अड्रेस आटी नगर एट में वह एक ही बंगला है और किसी भी वक्त हम वहाँ जा नहीं सकते दस बज़े से ग्यारा बज़े तक ड्राइवर के लिए गेट खुलता है ड्राइवर के पास ही चाबी मिलेगी गाड़ी लेकर आना और पैसे लेकर जाना तू पैसे तयार रख बैटा मैटा कुछ होवर हुआ ना तर समझ लेना क्या है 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 अगा है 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 अगाड़ गाड़ी सीज हो गई है गुरू पचास हजार दूंगा कहा था मैंने अब एक लाक रुपे दूंगा गाड़ी जहां से उठाए थी येड़ी तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या अरे येड़ा अरे येड़ा तो मुझे भूपती कर देगा यहां मैं वहां गया तो बहुत बड़ा बावाल मच जाएगा उसने कहा है कि वो कुछ नहीं करेगा है मैं यह नहीं कर सकता प्लीज गुरू यह मुझे टपका देंग है कि वो कर दो देंगा है झामें यह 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 टीज़ा प्लीज यह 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 लिदो इंग यह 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 नहीं अर्गे लुप है एपका बावबादी कर दो दो मेरे सामने खड़े रहने के लिए फाइनेंस मिनिश्टर बेग पर सोचता है और तू तो सिर्फ एक फाइनेंस कंपनी का सीजर है तूने मुझे क्या समझा है ड्राइवर समझा मैंने वाइट कपड़े पहनने वाले सर्फ ड्राइवर होते हैं मेरे घर में सफाई वाला खाकी पहनता है तो तू उसे पुलिस समझेगा इसका क्या करें? मार देते हैं भाई छोड़ दीजे क्या हुआ? कार ले जाते वक्त तो बहुत डेरिंग की तूने? मैंने ये नहीं कहा कि मुझे छोड़ दो मेरे आदमी को मैं यहां के लाया हूँ तो मेरी हिम्मत के बारे में तो पता चली गया होगा बात हिम्मत की नहीं है इज़ट की है ये क्या है पता है? बुल इस भूपती समराट की सवारी गुर्वे से ही हम ठोक देते हैं तूने तो टच किया तुझे कैसे छोड़ेंगे? कुछ चल देंगे तुझे खत्म कर देंगे काओं में त्योहार के समय जानवर की बली देते हैं तेरी तो इंस्पेक्टर धर्मा क्या बात है? बलराम के केस पर कुछ बात करनी है आओ पन्ना आजाओ, चलो बैठिये, क्या जानना चाहते हैं? यही जानना है न? आप उससे आखरी बार कब मिले? फोन पर कब बात की? क्या-क्या बातें की? किसी पर आपको शक वेगे रहा है क्या? यही न? देखे, मेरे दुश्मनों की लिस्ट में पांडवों की तरह स्रिफ पांच लोग नहीं है कौरवों की तरह सैकड़ो दुश्मन है आपको जब किसी पर शक होता है तो आप पकड़ कर तहकीकात करते हैं और जब हमें शक होता है तो हम उसकी कहाने खत्म कर देते हैं किसे कब पकड़ना चाहिए, किसे कब छोड़ना चाहिए यह हम अच्छी तरह जानते हैं हम किसे के भी पीछे जबरदस्ती नहीं पड़ते लेकिन पड़ गये, तो उसे छोड़ते नहीं All the best See you soon ओए हाँ भाई कहा है वो लड़के, वो चलेगा भाई चकाप गुरू, मोबाइल बंद क्यों रखा है क्या हुआ भाई ने फोन किया था किस बारे मैं कल सुबह किसी अपार्टमेंट से गाड़ी सीज करनी हैं बोल रहे थे गाड़ी का डेटेल गाड़ी डिटेल छोड़, अपार्टमेंट की डिटेल बताता हूं सुन उस बेर्डिंग के कोरे कोरे में सीसी टीवी कैमरे लगे हुए है फुल सिक्यूरिटी टाइट ओनर के पर्मीशन के बगर कुट्ता भी अंदर नहीं जा सकता वो गाड़ी कभी बाहर नहीं निकलता क्या ओफिस से कैब आती है गुरू छुट्टी की दिन भी गाड़ी बाहर लेकर नहीं आता वो ये गाड़ी सीज करने में बहुत मसा आएगा बास अब बारिश से सेफ हो गया बारिश को भी आजी आनी थी वो वाच्मन अमें देख रहा है शुरू हो जाओ गुरू इंग्लिश टाक मैं ओके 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 इंग्लिश गुरू या वाच्मन इस गोरिंग ये गोरिंग नहीं सीइंग बे ओ अंडेस्टैंड कम नाव लेट्स तूवर्क फॉलू मी फॉलू मी ए स्पॉर्ट तू वहाँ देख मैं यहाँ देखता हूँ ठीक है ठीक है मिली क्या है कोना कोना चान दिया गाड़ी कहीं है इने गुरू ठीक है वहाँ देखता हूँ यहां पे 90 पसंद गाड़ियां लोन वाली है मिल कई स्पॉर्ट क्या करें गुरू एक नंबर का चाप्टा रहो तो 304 कौन कौन है आप हम आपकी गाड़ी सीज करने आये हैं गाड़ी सीज करने का कितना मिलता है तुम्हें यह जानकर आप क्या करेंगे बताईए ना दस हजार रुपए मैं आपको बीस हजार रुपए दूंगा गाड़ी छोड़ के जाओ देखा गुरू कितना मान है यह दो लाग दोगे तब भी नहीं मानूंगा मंत्री के अपार्टमेंट में सॉफफ़ेर का काम देख रहा हूं इसलिए सॉफ लग रहा हूं क्या मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा ऐसा समझ रहे हो क्या मेरा भी अच्छा बैग्राउंड है मुझ से पंगलिया ना तो तुम्हें में पड़ेगा मैं तो डर गया अरे अरे अ बाप्रे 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 तु शायद बातों से नहीं मानेगा तुछ पर हाथ प्यर चलाने पड़ेंगे है ना गुरू क्या हुआ काम हो गया अपना भाई यहीं उनका ओफिस है वान एन ओनली फाइनेंस ओफिस है मतलब यह एक नमबर है और आप भाई मैं छे नमबर है रुको अंदर जा रहे हो है इसने मेरी गाड़ी सीज की है इसके लिए अपनी बेस मत करो बैठ जो क्या हुआ मुझसे बात करो कल आपके लड़के ने इनके अपार्टमेंट से इनकी गाड़ी सीज कर ली हमारे अदमी से पंगा लेते हो तुम लोगों से कोई पुछने वाला sausage करो और और काम की बाद करो मैं settlement करने आया हूं लोल लेने के वकत तो तुम नहीं था हमें लोल लेने के कि वक्त नहीं आता के सेटलमेंट करने के वक्ता हूं ठUIक है लारी का नमबर बताओ MH05-MG-8919 3 लाग बाकी है 3 लाग बाकी है ये गरीब आदमी है भाई Infosizal में जॉब है 1 लाग सेलरी मिलती है 1 करोड का फ्लैट है और इसे तुम गरीब आदमी कह रहे हो वो सब मैं नहीं जानता मैं यहां आया हूँ, सेटलमेंट कर दो 3 लाग दे दो, और N.O.C. लेकर जाओ 3 लाग नहीं दे सकते 1 लाग दे देंगे, गाड़ी दोगे या नहीं बता दो उसके बाद गाड़ी को यहां से कैसे लेकर जाना है मुझे अच्छी तरह पता है 1 लाग से काम नहीं होगा, 3 लाग ही लूँगा मार्केट में तुमको भी धंदा करना है, मुझे को भी धंदा करना है मैं कौन हो तुम नहीं जानते, अगर मुझे से पंगा लिया ना, तो बहुत भारी पड़ेगा ठीक है, ढ़ाई लाग रोपए दे दो भाई, यह आप क्या कर रहे हैं तुम चुब बैठो उतना नहीं होगा, हे, निकालो येलो डेड़ लाग अरे दो तो दो यार मेरे पास सिर्फ इतने ही है अच्छा ठीक है अब जल्दी से पेपर बना दो कल आ जाना कल आ जाना? हे, तुछू पर मैं हूँ ना, कल कितने बजाओं? इसी टाइम पर आ जाना भाई ये क्या भाई, सिर्फ डेड़ लाग ही लिया? तुम बस देखते जाओ मससे सेटल्मेंट करेगा वो और हाँ जल्दी से नोसी रेड़ी करो हे, जल्दी से लेटर दे दो अरे मुझसे क्या बात कर रहा है हो? माई से बात करो ठीक है, माई जाए, भाई साब, रेलीजिंग लेटर किदर है ए भाई, रेलीजिंग लेटर दो ना कौन हो भाई तुम? कौन हो मैं नहीं जानता कल मैंने टेल लाग रुपे दिये थे ना किसको कब कहा क्या दिया तुमने ये क्या, होशयरी कर रहे हो मेरे साथ मेरे लड़के नहीं आए, तो होशयरी कर रहे हो पोँच भी लेकर आएगा तो कुछ नहीं बिगाड पाएगा हलो, हलो बोस बस क्या, ये सब क्या चल रहा है कली तु मैंने टेल लाग रुपे दिये थे ना देने वाला भी यही था देने वाला अगर वो है तो तुम कौन हो भाई मैं तो settlement करने के लिए आया था कैसी बात कर रहे हो तुमारा सड़ा हुआ चेहरा कौन याद रखेगा भला देखो उसकी गाड़ी पर 3 लाग रुपए बैलेंस है पूरे पैसे दे दो और settle करके गाड़ी ले जा देख लूँगा, देख लूँगा, देख लूँगा हाँ, हाजम नहीं करने दूँगा भाई, मेरा क्या होगा मुझे क्या पूछ रहा है उसको पूछ क्या भाई, आप settle करवाने आये थे अब आप अपनी जुबान से मुकर रहे है अगर तुम्हे तकलीव थी तुम मुझे बोलते, मैं तुम्हारी जरूर मदद करता, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, उल्टा गुंडो को लेकर तुम मुझे ही डराने चले आए, इधर आओ, बैलेंस पैसे दे दो और गाड़ी कर जाओ, ठीक है सर, ठीक है, हूँ, फुल, हाउस, फुल, सर, आपने हमारी गाड़ी इस तरह क्यों रोकिये, ओ भाई साब, आपकी गाड़ी सीज करने आया है, लेटर देख लीजिए, और चुप चप गाड़ी की चाबी दिए, सर, प्लीज सर, एक घंटे की महलत दे दीजिए, फैमिली को एरपोर्ट छोड़का राजाओंगा सर, और जंट है सर, प्लीज सर, समझने की कुछ इस कीई, सर, सीजर के बालों में कैची चाय तो घुमा सकता है, लेकिन सीजर के सामने से गाड़ी नहीं ले जा सकता है, कहीं तुम्हें बोला ना, आपको विश्करने आए हैं, हज मुबारक हो शुक्रिया, अल्ला तुम पर अपनी रहमत बनाया रहते है, और आप पर भी, समल कर जाए है, आप चलिए, बैठिए, मैं आता हूँ क्या गुरू तुम भी ना, तुम चुप रहा हो, मैं तुम्हें एक घंटा देता हूँ, एक घंटे में गाड़ी यहां होनी चाहिए, ठीक है भाई, पक्का आजाओंगा भाई, स्पार्ट, गाड़ी आते ही वो गाड़ी तू लेकर आना और मैं यह गाड़ी लेकर सर यहां एक गाड़ी सीज करने का मैसेज मिला था इसलिए यहां पर खड़े हैं सर, वो कौन है, वो मारे बहुत है सर, नाम सीजर है, लफड़ा वगरा मत करना, काम होते ही निकल जाना, ओके सर, वे, सीजिंग लेटर दिखाना, यह लीजिए सर, ठीक है डीक है, काम जल्द गुरू, बाते मुझसे कर रहे थे, लेकिन फोकस तुमारे उपर था, गुरू, हमारे एरिया में क्या कर रहे हो, भाई, सीजर लोग क्या करते हैं, मालू में ना, एक गाड़ी आने वाली है, उसे उठाने के लिए खड़े हैं, यह एरिया सही नहीं है, निकलो यहां से, अ आइटम के सामने शाणा बंगा क्या, चल निकल, चल जा, जा रहा हूँ, हमें सिखाने चला था, सर, तैंक यू सर, हमारे धर में गरीब हो या अमीर, जिंदगी में एक बार उसे हज़ पर जाना ही चाहिए, सर अगर आप गाड़ी जाने नहीं देते न, तो मेरे माबाप हज़ पर नहीं जा पाते, तैंक यू सर, आपने बहुत बड़ा हैसान किया है, मैं जिंदगी भर इसे यलीजे सर, शुक्रिया सर, चलता हूं सर, हालो, सीजर मिलोगे क्या, क्यों देव्या, वो मैं अपने गाउं जा रही हूं, तो तुमसे कुछ बात करनी थी, इसलिए, तो बोलो न, हालो, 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 चे, स्विच ओफ, हालो, गरुरू, यह ले, तेरी चावियो डॉकुमेंट्स, देर हो रही है बेटी, शुरी चाचा जी, जलो चलो चलो बश्टप तक मैं छोड़ देता हूं, चलो चलो चलो, मैं उठालूंगा, चलो आओ, बाई, कब से फोन ट्राई कर रहा हूं, सुचा बता रहा है, वो इधर है भाई, फोन दोस को, हाँ देता हूं, गुरु भाई का फोन है, लादे, हलो, चलो, चलो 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 जल्दी उत्रो, चलिये मैडम, रामपूर आगे मैडम, चलो चलो चलो, पता है उसे दिन, एमजी रोट पर ना, उस गाड़ी के ओनर से दुबारा टकरा गया, उसके भावट जो हूँआ, रहने दे, मत बता, मत करो, आपको चलना ही होगा, यहां गाव में थोड़ा काम है, वैसे आप मुंबई आएंगी ना, तब मिलेंगे, प्लीज, ओके, बाई, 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 अब टेक केर, अच्छा गुरु अब गाड़ी सीज करने चलेंगे, बता सले, बुका अबना, सब्सक्राइब, ये सर, चल, चल, क्या नाम है तेरा, सुभा सुभा तीन से पाँच बज़े तक चाय पीता कौन है संतुष? सर कैप ड्राइवर्स, और आउडी शुटर्स ये तीन कैटेगरी के लोग ही ज्यादा आते हैं इसके और उस चाय वाले के बैयां पर गौर किया जाए तो लगता है कि मैंने उन दोनों को कहीं देखा है लेकिन कहां देखा है कुछ याद नहीं आ रहा है स्वामी शरणम अयप्पा गुरू, चाचा जी का फोन आया था कल सबरी मले जाने के लिए कहा है स्वामी शरणम अयप्पा स्वामी शरणम अयप्पा स्वामी शरणम अयप्पा स्वामी शरणम अयप्पा आपने तो माला पहन ले कोई आपको मारे नहीं इसी लिए ना अच्छी बात जिंदगे से प्यार करना चाहिए और मौत से डरना चाहिए गुनाह करने वाले हाँ भगवान के दर्शन की चाहात लेकर आते हैं उनसे अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं लेकिन नेक और शरीफ लोगों को भगवान खुद बुलाते हैं आपको भी बुलाया है क्या भगवान ने फोन किया था या वाट्सवप पर मैसेज भेजा था है तेरी बगवास सुनने के लिए मैं खामोश बैटने वाला भगवान नहीं हूँ शैतान हूँ मैं सबको उपर पहुचाता हूँ सुनो साब मैंने ये माला पहनी है इसलिए अभी तक आपसे शांती से पेश आ रहा हूँ मैंने ये माला उतार दी ना तो तेरी मुलाकात ये अम्राज से करवा दूँगा क्षमा प्रभू स्वामिये शर्णम अयप्पा आप दर्शन करके कब लोटेंगे अतिशीग्र अरे जाहिए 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 हम इंतिजार करेंगे अपने भगवान से जीवन दान मांग लेना क्योंकि बहुत जल्द मैं तुझे मृत्यू देने वाला हूँ शेर पर बैठे आयप्पा के दर्शन करने के बाद मैं तुझे सीधा उपर भेज़ दूँगा स्वामिये शर्णम अयप्पा वार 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 कर दो दोड़ा है स्वामी ये शरनम स्वामी वो दूसरे स्वामी सुबे से निदर नहीं आ रहे हैं स्वामी वो प्रसाद लेकर घी लेकर कुछ तो खाने के लिए आएंगे अब आप चुपचप अपना काम कीजिए स्वामी बहुत भूख लगी है स्वामी जब से आप आएं तब से देख रहा हूं खाने को दो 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 अगर यहीं चलेगा तो मेरे साथ आगे से मत आईएगा दिमाग खराब हो गया मेरा चुपचप पहले अपना काम कीजिए ब मुंबई में जो तलवार मिलती है व्यासी तलवार केरला में एक भी नहीं मिलेगी सुना है केरला में जो तलवार मिलती है उससे शिकार कभी मिस नहीं होता चल निकाल पन्नी स्वामी मैं देयानन स्वामी बोल रहा हूँ जल्दी से हमारे साथ आए हम दर्शन के लिए जा रहा है स्वामी स्वामी बोल रहा हूँ जल्दी से यहां आफिस में आजाई स्वामी स्वामी बोल रहा हूँ आप कहा हैं जल्दी आए दर्शन के लिए देर हो रही है स्वामी जी स्वामी ए शाना मयप्पा स्वामी मैं करिया पा स्वामी बो रहा हूँ बैंगरूर से आए हुए कतपा स्वामी को ढून रहे हैं जल्दी से मुझसे आख कर मिलिये स्वामी मुंबई के स्पोर्ट स्वामी हमारे दर्शन हो चुके हैं प्रसाद भी मिल चुका है मतलब काम हो गया इंडिया में अभी अंधेरा नहीं हुआ और चंदर आ भी गया आये दुबई के साहब जी इंसान की चाया देखकर वो कौन है ये जान जाते हो लेकिन हमारे बलराम के कातिल को अभी तक नहीं जान पाए सब काम हम ही करेंगे तो पुलिस को सैलरी क्यों दे थोड़ा उनहीं भी काम करने दो नहीं हमारे आदमी को चूने वाला बचना नहीं चाहिए उसी दिन उसका खात्मा होना चाहिए चूते ही काटने वाले जानवर होते हैं शिकार करने वाला शिकार ही वह कौन है ये मुझे पता चल जाएगा फिर देखना मैं उससे कैसे तड़पा के मार था तुम बहुत दूर से आये हो कौन सा हे एक श्रामपुरा लो प्रशाद कोन सा है कला नगर बैंड़ा लो प्रशाद नमस्कार साब कहिए कैसे याद किया मुझे ये कउन है पता है इनकी बात कर रहा है मुझे पता है सर हमारे डिफॉल्ट कस्टमर है कल रात को इमैंनें की गाड़ी सीज की थी अगर सर कहीं आपने भी तो नहीं लोन नहीं दिया अपे तू अपने आपको समझते क्या है तू मुझसे मजाग कर रहा है मजाग कर रहा है अब दिखाता हूं तुझे डाल इसे अंदर स्टॉप मेरे लिए कोई नई बात नहीं है मैं खुद ही चला जाओंगा इडियट भाई बेल हो गई है शलिए दोस्त वो नहीं होता जो बेल करके छुड़वा ले जाता है जो कांड करके अंदर आए और साथ दे उसे कहते हैं दोस्त तम लोग जा कौन है वो जिसने हमारे लड़के को अरेस्ट किया है ये लोग कौन है सर मुंबे की सभी पुलिस टेशन में इनकी फाइल है जो कभी न क्लोज हुई है न कम्योपर उसने तुमें बारा किया नहीं भाई क्या किया है उसने इल्लीगल तरीके से बिना पॉमिशन के गाड़ी सीज की इसलिए अरेस्ट किया हम गाड़ी को सीज करने से पहले कमिशनर को एक लेटर पुलिस डिपार्टमेंट को एक लेटर और कस्टमर को भी लेटर भेजते हैं यही हमारा बिजनेस है वो भी लीगल है उसे अरेस्ट करने का अधिकार आपके बास नहीं है हाँ छोड़ दो से वेट हम खुद आ रहे हैं चल स्पॉर्ट कि दुबारा ऐसी गलती मत कीजिएगा इंस्पेक्टर चलो बड़ा आया हमें अरेस्ट करने वाला भाई आपने पूरे शहर वालों को लोन दे रखा है पुलिस को क्यों नहीं दिया है एक आदमी को दिया है बैठो अंदर जी भाई मैं बताता हूं देखो इने अपने बाप की सड़क समझ के कहीं भी गाड़ी पाक कर देते हैं चल चल गाड़ी उठाते हैं सर आधी लाइन में अभे बेवकूब गाड़ी को लाइन से बाहर निकाल के फोटो खिच के अंदर डाल दे उसको बीचने पे तो पांसो भी नहीं मिलेगा लेकिन चुड़ाने पे साथ आठ सो मिल जाएंगे जल्दी से डाल अरे अरे सर पार्किंग प्लेस में गाड़ी पाक की थी फिर भी क्यों लेकर आ गए अरे भाई पार्किंग की लाइन के बाहर गाड़ी खड़ी थी फोटो भी खिचा है प्रूब दिखाऊं क्या साड़े साथ सो बरो गाड़ी लेकर जाओ ये लिजे रिसिप दीजे नेक्स्ट सर बच्चे को स्कूल छोड़ने गई थी सर इतने में आप गाड़ी उठा लाएं सर देखिए मैडम जिस तरह आप अपने बच्चे का खयार रखती हैं उसी तरह गवर्मेंट के रूल का भी ध्यान रखा कर ये नो पारकिंग में गाड़ी खड़ी इसले हम लोग उठा कर लाएं साड़े साथ सो भरिया हो गाड़ी लेकर जाएए हाँ नेक्स्ट गाड़ी का नंबर बोलो भाई 2904 वन और वन ली फाइन्स 2904 अरे तो इसी गाड़ी का नंबर है सीजिंग लिष्ट में होने की वज़े से ये लेटर आपको दिया है अंदर कौन बैटा दिखाए दे रहा ना इससे मुझे कोई मतलब नहीं है सीजिंग लिष्ट में होने की वज़े से लेटर आपको थमा कर ये गाड़ी अपने साथ ले जाने के लिए आया हो अब आप गाड़ी से उतरेंगे या आपको भी गाड़ी के साथ ले कर जाओं हमुआ हमुआ हम दो आपको भी आपको हमुआ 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 है इंपोर्ट है वाका ही ब्रांडेट है ना क्या मजा करें गुरू पार्टी इधर है ठीक है मुला उसे है ब्रिदर इधर इधर रहा कॉंसे गाड़े रहे पगानी और हाँ गाड़ी बिना चाभी के भी खुलती है एवर्टिंग इस सिगनल उपरेटेड भाई फिक्र मत करो हम प्यार से काड़ी को लाकर दे देंगे काड़ी को ओपन करनी के कोशिश की तो एरिया इंस्पेक्टर को एलेट मैसेच चला जाएगा गा गुरू इसके लिए भाई ही सही है फोन लोगा उनको Hello, welcome to Bighani Customer Care, what can I do for you? I have lost my car key, what is the procedure to open the car? Surely I can help you sir, who is the registered owner of the car? I am the owner of the car. Your good name sir? My name is Bhoopati. Please tell me your vehicle number. The vehicle number is MH05MB8055. Okay, please tell me your date of birth. 0101 1970. Okay, sir, to open your car lock, you have to pay money. Please tell me how much should I pay? 200,000 Indian rupees. 2 lakhs. Okay, done. I will transfer it immediately. Hey, 2 lakh rupees transfer. Okay, sir, thank you. Your car lock will be opened in a few minutes through satellite. ये कैसे हो गया भाई? ऐसे ही हो गया. तुम नहीं समझ बाओगे. चलो. भाई, 16 Only Finance कमप्नी ने अपनी कार सीज़ कर लिए. उठाके लिए उसे. अशूगे लिए. इन सिंग्दानों को पैक करके वहें से पार्सल कर सकता था मैं लेकिन जिसने मुझे उठा लाने के लिए कहा उससे मिलने की तमन्ना हो गई तो समझ ले तेरी ये तमन्ना तेरी आखरी तमन्ना है इस भूपती का सामना करने के लिए या तो ताकत चाहिए या दौलत अगर तु सीधा मुझे सामना करके मेरी गाड़ी ले जाता तो तेरे में सच में ताकत है मैं मान लेता लेकिन तू किसी अली बाबा के चिराग को उठा कर लाया और अपनी दौलत की ताकत दिखा रहा है जो मेरी ताकत को आजमाता है ना उसे मैं दिल खोल कर जवाब देता हूँ जिसे प्रेम की भाशाना समझ में आ रहे उसे उपर पहुचाने में वक्त बरबाद नहीं करता चुटकी चुटकी बजाते ही तेरे सामराज को मिट्टी में मिलाकर तेरा नामों निशान मिटा दूँगा यह हीरो गिरी तू किसी और को दिखाना क्योंकि इस फिल्म का असली हीरो मैं हूँ ए सीजर भूपती की सीज की हुई गाड़ी को कार्पोरेशन फिल्ड में लेकर आओ खमाल है यार जुबान पर गुस्सा है और दिल में सिर्फ डर है डर की वज़े से मैं मौत के आगे पीट दिखा कर नहीं खड़ा हूँ सीना दिखा कर खड़ा हूँ पांच मिनिट में तुम सब को खतम करके मैं यहां से जा सकता हूँ ये हीरो गिरी होगी लेकिन सीज की हुई तेरी गाड़ी को यहां ला करके तेरे सामने घर जाओंगा क्योंकि मैं मर्द हूँ जो नीचे है वो इस सांड के सामराजिका है उठेगा और तुझे सिंग मारकर उड़ा देगा सिंग मारना तो दूर पैरो पर खड़े होने के लिए साल लग जाएगा मांगता है तो स्कैन करा लो रिपोर्ट जो मैंने बोला वही आएगी भाई तो यह इसी का आदमी है कि देग लिया ना मुझसे मेरी गौड़ी छिनने वाले इन कमीनों की अगर मैंने सांसे ना छीन ली तो मेरा नाम भी भूपती नहीं होग तो यह तो फेले की तरह आई चागा आउत अरे भाई तो हमेशे मेरी गाड़ी के पीचे काय को पड़ा रहेता है तुम लोग को सिर्फ मेरी दिख्ता हूं क्या किसी और की गाड़ी नजरी नहीं आती है क्या दिस इस ना ओन वहीखल मैन लोन की नहीं है।ा यार। एक तो लफड़े की गाणियां करीता है। मिनरवा सिर्कल के हाफ। चीप रेट में गाड़ी घले में बांध देते, क्या बता हूँ। कूई बी गाड़ी लेने से पहले उस गाड़ी पर कितना लोन है, क्या-क्या बाकी है, कुछ पता नहीं करता है क्या। आइसे भी बात होती है, क्या गुरु मेरे को पता ही नहीं था। है बटले हमारे सामने बड़ी-बड़ी गाडियों में घूमा हैं और हमें ही बता रहा है तो आप हम गाड़ी पैसे बादा पर जा आप अगर यह गाड़ी वापस नहीं थी न तो पुलिस कंप्लेंट करके अंदर कर दूंगा दोनों को एक बास सुनले पुलिस टेशन हमारा दूसरा घर है हमारा स्कूल है सुभाए वहाँ जाते हैं और शाम को वापस आते हैं एक्सक्यूज में अरे आटो में जाने के लिए पाइसा नहीं है तो पैदल चला जा कैसे लोग है यह पुलिस कंप्लेंट करूंगा बोला तो बोलते कि वो स्कूल है घर हम सुभाज आते और रोश्यम को वापस आते हैं इधर कोई लौरी वाला भी नहीं दिख रहा है है जिन्दबाद है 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 मुझे अचाने घर के मुलाए गाओं से मेरे पापा आए है उन्हें आपसे इंट्रिद्यूस करवाना है अधिक अधर पापा मैंने कहा था ना आट्यों इंस्पेक्टर है मिलिए नसे नमस्ते सब्सक्राइब है आई भशेभर आई अभश्व गया है है हमजे आज़े मिलने के बादना मुझे बहुत खुशी हो रही है आपने जो दिविया के लिए किया ना डिवरे ने बताया हमारी बेटी को होस्पिटल में भरति करके आपने बड़ा इस्टान किया वह तो मेरा फर्स था सशार आपका नाम सीजर फ्रीजर नइने सीजर सर ये नाम है क्या हां सर मेरा नाम सीजर खैरा ने दिए मुझे आपसे थोड़ी मदद चाहिए थी नहीं सर मैंने अपनी कार का लोन ठीक से हर महीने भरा है साब इसके बाद भी मेरी कार सीज कर दिये मैं ना लोन पर कभी कुछ लेता नहीं हूँ, ये कार लेली मेरे लिए प्रावलम हो गई, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ आप बाती वो इंस्पेक्टर हैं, इसलिए आपको सीज की हुई गाड़ियों के बारे में सब पता है, ऐसे वक्त पर आप साथ रहेंगे, तो अच्छा रहेगा है, यही सोच कर आपको आने के लिए का आज ना उस फाइनन्स कंपनी को मैं सबक सिखा कर ही रहूंगा कौन सी फाइनन्स कंपनी है सर, वही वन और ली कार फाइनन्स कंपनी, पूरे शहर की नाक में दम कर रखा है, घर के सामने गाड़ी खड़ी थी, इंस्टॉल्मेंट भरने के बाद भी गाड़ी सीज करना गलत नहीं है क्या, गलत नहीं है सर, मतलब लोन टाइम पे भरेंग मैं आठीओ इसपेक्टर बनके ऑफिस में आ रहा हूं कोई खास बात है क्या आज मेरी लगने वाली है, अब मेरे साथ जो न्याए कराने के लिए मैं अपने साथ आठीओ इंस्पेक्टर को लेकर आए हूं, हमने ऐसा कौन सा गुना कर दिया है, हर महीं नहीं यह मैं भरता ह मेरी गाड़ी सीज्ट करनी है आप हर महीने EMI भरते ना तो हम गाड़ी सीज्ट करनी पड़ती है अरे अपने विष्णू के हाथों हर महीने EMI भरा है लेकिन आप मुझे कही नहीं निकाल दे इसी डर से नहीं बता पाया तू अभी क्यों बता रहा है तू आप मुंबई में है ना किसी लिए सारे सार बेवकुफ नाला एक छोटी सी समस्या हो गई है सर देखिए ना हमारे विश्णु ने भर दिया है भर दिया करके सारे प्रेसे खर्च कर दिया और लोन भरा ही नहीं तो अब शमाच चाहता हूं सर जो भी होगा उसमें आपका इंट्रेस्ट मिलाकर लोन चुक्रा करक मैं बुरा मतमानिया का सर सौरी परिशान करने के लिए और कोई बात नहीं है सर अपने आटियो ओफिसर के बारे में फिक्र मत कीजिए ये हर जगए नार्थ इस्ट साउथ वेस्ट हर कहीं घूम फिर सकते हैं आप जितना तो नहीं सर मैं कुछ समझा नहीं सर माफ कीजिए आप चलिया या आप चलिया मैं आता हूँ चलता हूँ नमस्ते अब सर अब कुछी कर जाए जिए इसको तो मैं ठोड़ूंगा नहीं थोड़ूंगा थार दो पियें गए कोफी कर जाए ठीक है सर डूद वाली पिएगे यह बले कौफी कुछ भी चलेगा सर मिला क्या हमारी कार सीज करने वाला चोर कह रहे थे सीजार का डेटेल नहीं दे सकते वो अगर ये पुछते की चोर कौन है तो मैं ही बता देती आप बता देती हाँ हमारी कार सीज करने वाला चोर कौन है मैं जानती हूँ हमारी कार सीज करने वाला वचोर आप ही है I know it गाउं से वापस आये मुझे सिर्फ एक घंटा हुआ था उतने में ही आप हमारे घर आए और हमारी गाड़ी सीज करके चले गए तब मैं टेरिस पर ही थी और आप RTO आफिसर भी नहीं है ये भी मैं जानती हूँ इन फैक्ट वो कौन है मैं नहीं जानता इससे पहले मैंने उन्हें कभी देखा नहीं मेरे कॉंस्टबल ने थोड़े पैसों के लिए उन्हें मेरे चंबर में आने दिया आज से मुझे आपकी ये फ्रेंशिप नहीं चाहिए पर उससे भी कुछ बढ़कर मैं आपसे एक्सपेक्ट करती हूँ वो क्या अरे आपकी पापा आपके पापा कह रहे थे आपके लिए कोई इंजिनियर लड़का देखा है इंजिनियर नहीं सीजर चाहिए हलो कहा है भाई तू कहा है भाई पहले तू कहा है ये तो बता तुम्हें किससे बात करनी है तेरी इतने हिमद तु मेरी गाड़ी उठाकर ले गया एए कौन से गाड़ी रहे डबल वान डबल सिक्स आइटेन वो गाड़ी नहीं मेरे लिए मेरी औरत से बढ़कर है ए चुपरे रहे तीन महीने से लोन नहीं भरा तेरी गाड़ी सीजने होगी तो तुझे बुलाकर प्राइस देंगे क्या तो कहा है इतना बता वहां आकर मैं तुझे सीज कर लूँगा मरने का अगर इतना ही शुक है आजा मैं चार बंगला के पास हूं आजा अभी आता हूं तो वहीं रुक इडि ररक साइड में आग quasi भी आताम चांक अतारा गाड़ी आथ। अशुक पास्टित कर को साइड कर कार दो यज ए जर खूरा कशला ना यह तैना यह तुला लगर रेका को साइड कोसरी से खूडा अशु ट्ट्रिपु जॡ़ कार इव ज। अब बंदर 500 रुपय का लोग में इस गाड़ी को लोन बाकी है तुम लगोच ज्यादा ही बोल रहे हो मैं जीप में आये तो जीप लेकर चले गे कार में तो कार भी लेगे अब इस खटाला स्कूटर को भी ले जाने की बात कर रहे हो देखो मेरा दिमाग खराब मत करो हां के रहे हैं तो गख कर दो कर तो सब्सक्राइब हो इस सब्सक्राइब को तुम लोग को जयादा ही बोल रहे हो वह गोगवान के लिए मेरे पत्नी के सामने विज्ट का भाजी पला मत करो तुम दो मिनिट्रों को िंसे कर लो एक बात बता यह भी लोन पे हैं या मतलब मतलब तेरी अपनी है या बाड़े की है तो बोलना क्या चाहता है यह पूछ रहा है बाई अरे यह फ्यामिली के बारे में बेकर की बातें करने का वरना मुझसे बुरा कि पिछली बार दूसरी वरत के साथ आई ते ना इसलिए पूछा पूछ लीजिए आजे गया कांसे अरे यह बक्वास कर रहा है इसी बेकर में तुम क्या गलत समझ रहा देखो तुम मुझे जानती हो ना मेरो कोई नहीं है दुनिया में मैं तु आरे तो छोड़के कुछ आ रही हो इधर आऊ ना मैं तुमको पिच्चर दिखाऊंगा है तुम चत्र रहे है तो सारे डिटेल्स इसमें हैं अगर कुछ पूछते हैं तो सिर्फ गाउं का ही नाम बताना है यह वोन क्यों नहीं उढ़ा रहा है अब भूलेगा वह ए बोले का बोले बाई हां श्रीवा तुम कहां हो भाई मैं या किसी को सबक्षिकार रहा हूं बोली है वाई हां सुनों सीटी कॉर्टरस में गाड़ी सीज करनी है अब अब बबबब बाए अगर मैंने उनकी कार को हाथ भी लगाया ना वो मुझे सिधा आस्मान में भेज देंगे भाई ए तेरे में इतना ही दम है चाल फॉन रख ठीक है भाई तेरे की क्या मैं हटकड़ी नहीं पहनना चाहता हूं ठीक है फॉन रख हेलो भाई आपने मुझे फॉन किया था ना क्या बात है मेरा एक काम रिस्की है करोगे क्या तुम हां बताइए ना से आईटी क्वाटर्स में जाकर एक गाड़ी सीज करनी है काम हो जाएगा भाई 385 फेगेन आयर लिड़ा समझ रखा है नंबर क्लेट निकाल देने से गाड़ी सीज नहीं होगी क्या आता ओला खान आतूर भाई एमरजनसी की मेकर मेरे हातों से बनी हुई चाबी से गाड़ी स्टार्ट नहों ऐसी कोई हिस्ट्री ही नहीं है भाई सेंसर है या विदाऊड सेंसर है भाई तो फिर मुझे किट लाना होगा भाई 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 करना बंद करो जल्दी से सी आईडी कौर्टरस आ जाओ मैं आ रहा हूं भाई या अल्ला काम दे दिया बच्चे को खुश कर दिया जल्दी नहीं आए तो आज तेरी खाहर नहीं हो ना एक्सपर्ट सर टोना नहीं कर रहा चल्दी कर हो गया मिल गया मिल गया मिल गया अरे बस हो गया अरे रुको हो गया पाल क्ष़ाथ सा गया मैं एक या रगा नहीं होगा व्यार गया अगया अगया आगया अगया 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 लगेगा उस थी सेकंड में आपको स्टार्ट कर रहा होगा ओके है ना सॉरी ओके ठीक है एक्सपर्ट मैन अता उलाखान हूं मैं पुलिस वाले भी पैसे देते हैं शुक्रिया इसने कहा कि मैं पुलिस वाला हूं तो फिर सीजर किस ने कि मैंने गाड़ी किस ने स्टार्ट की मैंने ही की तो फासेगा कौन अब बाप्रे मुझे छोड़ दो मैं खूद यहां से चला जाओंगा जाना नो इधा रहे मैं ले जाओंगा ने याल्ला बजाले मुझे रहमकर बाप्रे इतने सारे एक्सपट की मेकर का लूमर आपको ने दिया भाई जस ये डायल से मिला किस डायल से अरे आपके फोन डायल से मेरा नमर डिलीट कर दो रुको रुको रुगो बाप्रे, याला, अरे मेरे भाई, आप कहरें कि आप सीजर है, और उस पुलिस वाले ने आपको सेल्यूट किया, वो कैसे? अरे दो बार हॉन बजाने से तो कोई भी पुलिस वाला गेट खोल देता है दो बार हॉन बजाने से पुलिस वाला गेट खोल देता है वो कैसे किसी भी गाड़ी को सीज करने से पहले हम अच्छी तरह स्टड़ी करते हैं मैंने देखा कि दूर से दो बार हाँन बजाने पर ये सल्auft करके गाली को जाने देते हैं। इसलिए मैंने भी सेम पैत्रह अपनाया। और उन्होंने कुवाटर की गाड़ी समझ कर जाने दिया। गाड़ी सीज करने के लिए दो बार हाँन बजाया। अलो भाई गाडी सीज हो गई वेरी गुड आजाओ पार्टी करते हैं यह कबसे आमें फॉलो कर रहे हैं एक काम कर लेफ मेले ठीके स्ट्रेट स्ट्रेट चाल लेफ लेफ ले लेफ लेफ गौराओन में चल तुझे क्या लगा तु मुझे यहां फॉलो करते होए आया है नहीं मैं तुझे यहां लेकर आया हूँ शिकार करने के लिए शेर हिरन का पीछा जंगल में करता है हिरन खुझ शेर को ढूंडते हुए पहली बार इस चंदर के अड़े में आया है जब तक यह सूरज रहेगा तब तक यह चंदर भी यहां रहेगा भगवान के एक दिन में रहुकाल यमगंड काल गुलिक काल के लिए केवल साड़े चार घंटे दिये हैं बाकी के साड़े उननिस घंटे जो हैं वो सिर्फ चंदर को ही मिले हैं काल चक्र की डोर सिर्फ मेरे आतों में है मा की कसम खाकर कहता हूं मुझे आपकी तरह बोलना नहीं आता इसलिए अपनी स्टाइल में ही आपको समझाता हूं मैं हमेशा वक्त का इंतिजार करता हूं और सही समय पर वार करता हूं बचकिया तो तेरी किस्मत वार्ना सीधा उपर आजा आजा है हम इस अपन पर प्रोड़ता है जो भी इससे लेता पंगा उस्से नहीं छोड़ता है पी हाते पी हाते पी हाते पी हाते पी हाते कि अप से! हुईभ एबेखिते वया इफटे है कर दो कर दो एञे है कि मसे थे एचे है कि मसे हुईभ घठे है कि दो अचेज़ कर दो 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 कि अख़ो हुभ भुब फुब ड़र कर दो कर दो कर één है कर दो सी फर्षवन सी फर्षर सी फर्षर सी फर्षर डो पतार द vis अगर तुम्हारे मेरे से क्या दुश्वनी है हमारे कुल देव लक्षमी नारायनर सिंभा जी उन्होंने हिरन ने कष्षप का वद किया था मतलब मैं भी वही करूंगा वही हिरने धित करूंगा टो कि जी दुश्र मेंघाodel झालिए कि प्रिखर तर से कुझते eaten है जीत कुझते हिरे करूंगा कि देखर म्होंने कि अ शुश्त रेंद धायालायन गर्स्ते से कोरे कि अले साव मतल जीन चरुश्षमी आया हाँ मुझा पाइव दो फिर दो कता है। हर माबाप चाहता है कि उसके बच्चे डॉक्टर बने, किसी की जान बचाएं लेकिन अपने भतीजे के हाथों खून करवाने वाले आप अकेले चाजा हैं भगवान किसी की जान लेते हैं, तो कहा जाता है कि दुष्ट के संगार के लिए अवतार लिया एक राजा खून करता है, तो कहते हैं राज जी की भलाई के लिए ऐसा किया और जब पुलिस एंकाउंटर करती है, तो उसे समाज से गंदगी हटाने का नाम दिया जाता है यहाँ तुमने जो किया है, वो सिर्फ खून है ये किस ने कहा हां? मेरी आत्मा ने, जब भी मैं किसी का खून समीन पर पहते हुए देखता हूँ तो पता नहीं कियो ऐसा लगता है जैसे की कोई पाप कर रहा हूँ समझ में नहीं आता कि किस का खून कर रहा हूं और किस लिए कर रहा हूँ हिरन पैदा होते ही खेलना शुरू करता है और शेर पैदा होते ही शिकार करना शुरू कर देता है मैं हिरन की तरह ना खेल कर शेर की तरह शिकार क्यों कर रहा हूं ये सवाल करोगे तो इसका जवाब तुम्हें नहीं मिलेगा तुम एक शिकारी हो और तुम शिकार ही करोगे मुझे ये रामाईर नहीं सुननी सिर्फ इतना जानना चाहताओं कि मैं खून क्यों कर रहा हूं कर्मन्नेव अधिकारस्ते मां फलेशुकदाचन कहा जाता है मैं खून करवा रहा हूं और तुम खून कर रहे हो पाप पूरे का हिसाब किताब मत देखो, वो सब मुझ पर छोड़ दो, अभी तुम जाओ नई, जवाब नहीं मिलेगा तो मैं नहीं जाओंगा मुंबही के नलों में चाहे पानी आए या ना आए, लेकिन गलियों में खून की नदिया जरूर बह रही है कुछ दिन पहले ही बलराम जी की भी इसी तरह से हत्या हुई थी, और ये दोनों ही भूपते जी से जुड़े हुए थे इन दोनों की हत्या एक ही तरीके से होने की वज़ा से, इन दोनों खून का हत्यारा एक ही है, ऐसा माना जा रहा है आपका क्या कहना है सर, मैं यूनिफॉर्म देदू क्या, आप ही इन्वेस्टिकेशन कर लीजे, हमारा काम आप ही कर रही है न, इसलिए ऐसा कह रहा हूँ, अपडेट्स मिलते ही मैं इन्फॉर्म कर दूँगा, इस तरह हवा में तीर चला कर लोगों को मिस्गाइड मत कीज आती है, ऐसी चाबी कौन यूज करता है जरा बताएंगे, सर वो सीजर्स है, चंद्र और बलराम को मारने वाला एक मर्द की आउलाद ही है, हम लोगों के सपनों में आते हैं तो सब तर के मारे अपना बिस्तर गिला कर देते हैं, तेरी कसम चंद्र, उसे मार कर शंक बजा कर उसकी लाश पर अपने आदमियों को डंक नका, डंक नका करके पूरे दिन नच्वाओं का अभी तक पहला ही केस सॉल्व नहीं हुआ है, उपर से एक और खून हो गया, आप आखिर कर क्या रहे हैं? आप से जब मैं पहली बार मिला था, तो आपके अंदर का जुनून देख कर, मुझे लगा आप ये केस दस दिन में सॉल्व कर लेंगे But nothing has happened, I can't take this anymore खूनी बहुती चालाग है सर, खून करने से पहले अच्छी तरह से प्लान करके एक्जेक्यूट करता है सर मंत्रियों से भूपती के लोगों से कितना प्रिशर आ रहा है पता है, what am I supposed to answer them? अगर आपसे ये केस सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो बता दीजिए, I will find some other better officer to solve this एक हफ्ते की महुलत दीजिए सर वन वीक, mind it, that's all एए, आज किसी को नहीं छोड़ूंगा ये काए बाबा, ये तो आफिस में भी कार में बैठा है एए, आज किसी को नहीं छोड़ूंगा, जान से मार दूँगा ब्रेक फेल हुई गाड़ी की तरह क्यों पेशा आ रहे हो एए, आज अक्सिडेंट हो कर रहेगा तुम्हें चेर चाहिए क्या बैठने के लिए, लेकर बैठ जाओ थैंक्यो, यह हाथ में क्या है, तुम्हारे हाथ में सूट नहीं कर रहा है, नीचे रख दो, नीचे रख दो, रख दिया अब बोलो, बात क्या है, चार, मेरे चार गाड़िया सीज कर दी है, आप लोगों ने, तुमने पैसे नहीं भरे होंगे, इसलिए सीज कर दी गई, अरे कैसे आंडू पांडू ने पैसे भरे नहीं होंगे, तो उसके बदले में मेरी बैंड काई को बजा रहे हो, यह उन आं कोई मेरे हाथ से बच नहीं पाएगा, अगर मेरे गाड़िया मेरे को नहीं मिली, तो मैं सब कुछ तोड़ दूँगा, यह थू, चुप चाप बढ़ो, काई को बढ़े, वैंगी, यह बुला, आए, बुला, आरे उसके बाप को बुला, नहीं तो तेरे बाप को बुला, आ तुम जैसो का, वो कही को, ए, नौ टंकी कहीं के, लोन मांगते वक्त हाथ पैर पकड़ लेते हो, जब वसूली का बड़ाता है तो इदर उदर भागते हो, और उल्टा यहां कर हमें सुनाते हो, तुम लोगों के हाथ पैर नहीं काटेंगे, तो और क्या काटेंगे, गाटकोपर से लेकर वर्सवा तक और फिर वर्सवा से लेकर घाटकोपर तक, मेट्रो से इस सफर करूँगा, चलता हूं सर, तुम अभी तक खड़े की हो यहां पर, जा रहा हूं न सर, जाओ जाओ, पिछवाडा समाल के, सर, आपको ताज की बिर्यानी बहुत ही पसंदे मेरी बीवी बहुत अच्छा बनाती है, आपके लिए बिजवाओं सर, बीवी को या बिर्यानी, दोनों भी नहीं, यह अडा कोटला, पहले तो लोगों की मुझ से इनके बारे में सिर्फ सुना था, आज देख भी लिया, इसकी जरूरत है क्या, घार बार सब बेचना चाचा भतीजा दोनों मिलकर, लगता है कोई दूसरा बिजनेस कर रहे हैं, आपके पास सीजिंग करने के अलावा, दूसरा कुछ नहीं कर रहा हूँ, भाई, मैं फाइनांस का काम लेगली कर रहा हूँ, लेकिन तुम जरूर कुछ इलेगल काम कर रहे हो, नहीं भाई, है, काली कहां लेकर जा रहा है, कासा ही खाने में, मार क्यों रहे हैं मुझे तुम, ये मेरी अपनी स्टाइल है, ये का मेरे मलिक ने दिया है, मैं उनको फोन लगाता हूँ, आप बात कर लीजिए, यहाँ पर कुछ लोगों ने गाड़ी रोक लिए, उनसे बात केजिए, कौन है भे तू? मैं कौन हूँ ये जानकर क्या करोगे? तेरा मेरे धंदे से क्या संबंद है ये बता तुस्से या तेरे धंदे से मेरा कोई संबंद नहीं है संबंद मेरा गव माता से है गव माता हमारी मा है इसलिए हम उसकी पूझा करते हैं हम सिर्फ पानी भाशा मिट्टी के लिए नहीं लड़ते हम गाए के लिए भी लड़ते हैं हमें सिर्फ अपनी मा का कर्ज ही नहीं भारत माता का भी कर्चुकाना है गाए के बारे में इतना बोल रहा है मतलब तो 166 Only Finance Company का मालिक ही होगा लोगों के पीछे पढ़कर उनकी गाड़ियों को सीज करने के बाजाए मेरे दंदे में टांग अड़ा रहा है इसमें कौन-कौन इन्वाल्वे ये पता है क्या तुझे तेरी गीदर धंकियों से हम डर जाएंगे ये समझ रहा है क्या तू जो मुझसे नहीं डरते हैं बोलने वाले सभी मिट्टी में मिल चुके हैं गाय का अपमान करना या कसाई के हाथ बेचना तोनों गलत है अगर हमारे धंदे में टांग अड़ाया ना तो तेरे सर को धर्च अलग कर दूँगा हिम्मत है तो फोन पर बात करने की बजाए मेरे सामने आँ मेरे दर्शन होते ही तू हमेशा के लिए सन्यास ले लेगा है सीजर हाँ भई गाड़ी को लेकर गाऊ शाला में जाओ ओके बोल किसने मेरी गाड़ी सीज की है दस साल से इस शहर में मैं लोन की गाड़ीयों का धंधा करते आ रहा हूँ मैं इन्वाल्व हूँ या जानने के बाद कोई बैंक मुझसे पूछने तक नहीं आती और एक मामूली सा ओफिस खोल कर छोटी मुटी गाड़ीयां सीज करके तू मुझसे पंगा लेने चला है ए भूपती आज तक मैं अपनी फाइनेंस की हुई गाड़ियों को ही सीज करता आ रहा था बैंक से फाइनस की हुई गाड़ियों का धंदा तेरा है कह रहा था ना ठीक है भाई सबच गए ना हाँ नमस्ते भाई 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 गाड़ी में आप सीजर से बात कर रहे थे अपने धंदे के बारे में कोई खास बात तो नहीं है दोनों चाचा बतीजों को यह सब खेल लग रहा है तुम दोनों क्या कर रहे हो मुझे अच्छी तरह से मालूम है तुम खोन कर रहे हो और वो क्या कर रहा है क्या है यह सब अब आपसे बात चुपाने का कोई मतलब नहीं है हमारे गाउं में मेरे भाई की विनमरता की वज़े से अपने काम के प्रति शरद्धा की वज़े से भगवान के प्रति द्रढ विश्वास होने की वज़े से गाउ क्या हुआ बताइए चाहें तो आप पूजा आरापना करवाएंगे यही ना इनसे कुछ नहीं होने वाला है पंडी जी मेरी परेशानी दुर करने के लिए आपको मुझे थोड़ी द्याद रिष्टी दिखानी होगी तुम अपने पिता जी की जमीन के बारे में पूछ रहे हो ना पंडी जी बहुत समझदार है आप तो जानते ही इस जमीन का हकदार मैं ही हूँ एक शलोक है सुनो वने रने शत्रू जल अगने मत दे मुझे कहानी मत सुनाए मुझे मेरी जमीन चाहिए आप बस वो दे दिजिए नहीं दूँगा तुम्हारे पिता ने वो जमीन ऐसे ही नहीं दिये कागस पत्र पे साइन करके वो जमीन हमको दी है वो नहीं रहे इसलिए अपना हक मत जताओ मैं तुम्हे वो जमीन कदाब ही नहीं दूँगा क्या सोचरे अभू पती सोने जैसी जमीन उस पंडित को दे कर तुम्हारे पिता ने तुम्हे रास्त से पैला दिया है सोने जैसी जमीन नहीं सोना पैदा करने वाली जमीन आखिर तुम कहना कह चाते हो जानते हो चंद्र उस जमीन की एक बुरी मिट्टी एक पत्थर बेचने से लाखो लाखो मिलेगा सोच कर देख दस सेकड़ जमीन करोडो करोडो रुपे है उस पंडित को तुमें पैसों का लालज देकर फिर से पूछना चाहिए था आरती की थाली में एक दो रुपे देखने वाला आदमी इतनी बड़ी जाइदाद छोड़ देगा? नहीं छोड़ेगा बेकार में तुम उस जगा को मंदिर के नाम होने दोगे क्या? मंदिर के नाम मैं नहीं होने दूँगा वो मेरे बाप की जाइदाद है मुझे मिलनी चाहिए कोई छोटी बोटी चीज नहीं है जो मैं आसानी से छोड़ दूँ इतने दिन तक चुप था अब चुप नहीं रहूँगा कहा है बलराम दूसरों के भविष्य का आइना होने वाले मेरे भाईया का एक दिन उसी आइने में अपने बेटे का भविष्य नजर आया बेटे के हाथों से कई खोन हुंगे और वो बुराई के रास्ते पर चलेगा ये जानने के बाद उसे रोकने का समय मेरे भाईया के पास नहीं था नमस्कार पंडीची अरे शिला कहा हूँ अरे बच्चे पंडीची नमस्ते खो गया तो देखे पंडीची जर जोरू जमीन अगर कोई खोता है तो उसे बहुत दुखोता आपको पता ही है इसलिए उस जमीन को खोने के दुख में मैं आपसे घलत पेशा है मुझे खशमा कीजिए और इसे स्विकार कर लीजिए भगवान आपका भाला करे मुझे आपसे कुछ बात करनी है प्लीज आईए न पंडीजी आईए न चाचा जी मुझे वो चाहिए पंडीजी यह मामूली दस एकड़ की जमीन रखकर आप क्या करेंगे इसकी जगह मैं आपको एक बहुत बड़ी जगे भेजना चाहता हूँ मतलब मतलब स्वर्ग में आज के बाद हम कहां जाएंगे क्या करेंगे तू कुछ नहीं पूछेगा और जो मैं कहूंगा तू वही करेगा जिसके चरित्र के बारे में आपको अन्मान है उसके जीवन का रक्त चरित्र ये है सर जी बाई सोचा था दो चार गाड़ी सीजकी होगी यहां तो पूरा गाड़ियों का भंडार है उसने तो बहुत माल चापा होगा हाँ भाई वो है कहां आप आ रहे हैं ये पता चलते ही भाग गया होगा वो तो डरपोग निकला भाई वो डर कर भागने वाला आदमी नहीं है सामने खड़े होकर सामना करने वाला आदमी है मैं आ रहा हूँ ये पता होता तो वो जरूर मिलता है हाँ चलते हैं कौन है वाहाँ अधर आरे तुपंडित का भाई है ना तू अभी तक जिन्दा है ये हम नर्सिम्हा के भक्त हैं हमें बचना भी आता है और दुश्मनों को मारना भी मतलब बल्राम और चंदर को ये उन्हें तो नहीं अगर मैंने शीजर के बारे में इसे बता दिया ये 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 क्या सोच रहा है तू बल्राम और चंदर को अकेले मारा था या तिरे साथ को हाया और है ऑँछी और की क्या जरूरत है मैंने उसे मारा है एक को रास्ते पर काटकर प् SOUND धिया —— और दूसरे को उसी के गोडाउन में तेरहमी से मार डाला और अब तुझे तुझे भी यहीं पर मार कर दोगा तुझे जाले आप जब आएदे अब इसके साथ ही को ढूडने के जरूरत नहीं वो खुद ही आजाएगा आज के बाद हम कहां जाएंगे क्या करेंगे तुझ नहीं पूछेगा और जो मैं कहूंगा तुझ वही करेगा देख बेटे आज से मैं ही तेरा चाचा हूं और मैं ही तेरा पिता भी भूपती ने इन्हें मारा है जिसके चरित्र के बारे में आपको अन्मान है उसके जीवन का रक्त चरित्र ये है सर यहां तुमने जो किया है वो सिर्फ खून है ये किस ने कहा हिरन पैदा होते ही खेलना शुरू करता है और शेर पैदा होते ही शिकार करना शुरू कर देता है मैं भी हिरन की तरह खेलता शेर की तरह शिकार क्यूं कर रहा हूं ऐसा सवाल करोगे तो इसका जवाब तुम्हें नहीं मिलेगा तुम शिकारी हो और शिकार ही करोगे मैं खून करवा रहा हूँ और तुम खून कर रहे हो ये पाप पुन्नी का हिसाब तुम मत देखो वो सब कुछ मुझ पर छोड़ दो जब सवाल अपने आप पैदा होते हैं तो उसका जवाब भी अपने आप ही मिलता है अभी बहुत से काम को अंजाम तुम्हें देना है जब तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा मेरा प्रण भी पूरा हो जाएगा सीजर भाई अपसोज मनाने से कोई हुई चीज वापस नहीं मिलती नहीं भाई चाचा शेर को भी मात देने की हिम्मत रखते थे ऐसे में वो इतनी आसानी से मर गए मुझे यकीन नहीं हो रहा है दो खून भाई दो खून उन्होंने मुझे खून क्यूं करवाए ये बताने से पहले ही वो मारे गए वो मारे गए इतना ही तुम्हें पता है लेकिन वो क्यूं मारे गए ये बात मुझे पता है क्या पता है आपको इतना ही नहीं तुम कौन हो तुमारे पिता कौन है तुमारा गाउं कौन सा है मुझे सब पता है ये है कहानी झाल झाल खब उनले लोड़त हैं आप है पॉड़ते रही अपूर एब हैं लोरुरुद उनले लुड़ते लिर को झाले लुड़ते लगां रपयों प्रक्रवचा के लिए छोरुवते। कर दो मुझे वन एन उल्ली फाइलेंस के कार शेड में जल्दी आओ कहा हो तुम लोग अ… अ사를 पुम हुआ ह renderले भنت कि मुझे लोग जग जए जगा उड़ जग जग जगता है सब लोग आ गए ना चलो जल्दी चलो सब्सक्राइब सब्सक्राइब ए डरपोक चुए की तरह क्या फटफडा रहा है बचने के लिए बिल्ड हुण रहा है क्या बचने के लिए और मैं है तु जानताने में क्या चीज हूँ गाड़ियां सीज करने वाला एक मामूली आद्मी होकर तु मुझे सीज करके यहां ले आया बता कितने पैसे लिए किसके कहने पर किया मैं उसे यहीं गाड़ दूंगा ए भूपती मैंने बल्राम और चंद्र को मार कर तेरे दोनों हाथ काड़ दिये अब बता तु अकिला मेरा क्या कर लेगा क्या कहा एक छोटा सा सच बताया तो तू टेंशन में आ गया अब तेरी धुलाई करूंगा तो पूरा वाइब्रेट होगा एई चंद्र बल्राम को मारने वाले उस पंडित के भाई को मैंने टपका दिया तेरा उनसे कोई रिष्टा ने फिर चुटी उनसे खून का रिष् क्याता है पंडित से कोई खून का रिष्टा है क्या रिष्टा है पता चलने तक सांसे नहीं रुखनी चाहिए और पता चलते हैं सांसे नहीं चलने चाहिए करके चाहिए ठाहिए कर enabled कि राहिए क्या में कुटे राहिए हम कहते हैं वो उता है कर दो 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 यह बढ़ाना पेस्ट हुआ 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 है हुआ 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 है सीने से लगा कर प्यार करने वाले मेरे पिता को मार दिया बलकों पर बिठा कर जान छड़कने वाले चाचा को मार दिया जानना चाहता है मैं कौन हूँ बाप का नाम नर्सिम्हाचारी चाचा का नाम पहला चारी विश्णू पुर्गाँ भाम भाम कर दो कर दो कर दो पहले दोनों खुन मैंने बिना कुछ जाने हुए किये लेकिन ये खुन मैंने चान भुच कर किया है इस भूपती के दुश्मन पांड़ों की तरह सिर्फ पांच नहीं है कावरों की तरह स्क्राइकड़ों है ये उसी ने कहा था उन्हीं में से किसी ने ये मारा ऐसी केस फाइल करूंगा लोगों की जाने लेने वालों की तुमने जान लेकर बहुत से लोगों की जाने बजाई है ये खुन नहीं है, संघार है सीजर मुझे तुमसे कुछ कहना है क्या? अपने पापा से कहो वो लोन भर दे भाई एक डील है, थोड़ा सा रिस्की है इस राज में पॉलिटीशन्स, कॉर्परेटर, कुंडे, सेलिबरिटीज और बहुत सार एफ याईपी लोग हिसाब लगा है तो कुल तीन हजार गाडियां, उन्हें सीज कर पाएंगे क्या भाई? इस वन एंड उनली कंपनी के जरिये ही, तुमारा कॉंट्रैक्ट कंप्लीट हो सकता है ये जानकर ही फोन किया है तुमने, देल मंजोर है इन तीन हजार गाडियों को सीज करने के लिए, अपने पुराने सीजर की जरूरत पड़ेगी कर दो लिए, गार गाड़े जरूरत पड़ेगी